नुख़्ी चुनाव आयोगत राजीव कुमार ने चुनाव सुधारों को लेकर कानून मंत्राले को एक पत्र लिखा है ये पत्र एक नोटिबीकेसन जारी करने के लिए लिखा गया है इसमें आधार कार्ट को वोटर आईडी कार्ट से जोड़ने की मांग की गई है इसके साथ ही इस पत्र में ओपनियन पोल और एकजिट पोल पर बेहन लगाने की बात कही गई है चुनाव आयोग ने एक ही उमिद्वार के एक ही सीट से लड़ने की मांग रखी है इन मांगों के अलावा योगी लोगों के लिए मद्दाता के रूप में पंजिक्रण कराने के लिए चार कट आपडेट जारी करने की मांग रखी गई है इन्डियन एक्स्प्रेस की खबर के मुताबिक नाम न बताने की सर्थ पर चुनाव आयोग के एक अधिकारी ने ये जानकारी दी उसने बताया कि चुनाव आयोग ने कानून मंत्राले को कुल 6 प्रस्ताव बेजे है बतादे कि दिसंबर 2021 में राजिस्वा में धोनिमस्ते चुनाव कानून संसोधन विदैक 2021 पारित हो गया था इसके बाद आसानी से आधार कार्ट को बोटर कार्ट से जोड़ा जा सकता है विबक्ष ने इस संसोधन का विरोध किया था उन्होंने मोधी सरकार प्रारोब लगाय था कि उसने इसे बिना किसी चर्टा के जल्दबाजी में पारित किया है चुनावायोग ने 24 ए फॉर्म में संसोधन की मांग की है जिससे 20,000 रुपे की बजाए 2,000 रुपे के अधिक के चंदे को राजितिक दौलों के द्वारा स्वारुजनिक किया जाए जन प्रतिनीजित्व अधिनियम 1959 की धारा 29 के मताबिक चुनावायोग को पार्टियों को पंजिक्रित करने का तो अधिकार है लेकिन उसे उनका पंजिक्रित रुपे करने का अधिकार नहीं है